रनबीर कपूर और आलिया बट काफी समय से अपनी शादी को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं अब कहा जा रहा है कि दोनों इसी महेने अप्रेल में शादी के बंधन में बंधने जा रहे हैं हाल ही में राखी साउंत ने इस पर रियक्ट किया और कहा कि वो दोनों की शादी की खबर से बहुत खुश है साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि वो आलिया के साथ बैग में बैट कर दहेज के रूप में जा रही है राखी का यह रियक्शन सोचल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है राखी ने कहा आलिया के लिए ये साल कितना अच्छा है गंगुबाई काठियावाडी और ट्रिपल आर सुपर हिट हो गई और अब वो शादी कर रही है वाओ हालिवुड जा रही है और दहेज में मैं जा रही हूँ मैं आलिया के बैग में बैठ जाऊँगी आलिया के अंकल ने हाल ही में कनफम किया है कि कपल की वेडिंग फैस्टिविटीज 14 अप्रेल से शुरू हो जाएंगी दोनों की प्री वेडिंग फैस्टिविटीज और ग्रेंड शादी चैंबूर सित आर के हाउस में होगी तीन चार दिन की सेरेमनी के बाद कपल पंजाबी रिती रिवाज से 17 अप्रेल को शादी करेंगे रनबीर और आलिया की इस ग्रेंड वेडिंग में फिलम इंडस्ट्री से कई सारे स्लेब्स के आने की संभावना है इसमें डारेक्टर संजे लीला भनसाली, करन जोहर, जोया अक्तर, एक्टर, वरून धवन, डिजाइनर, मसाबा गुप्ता, दीपी का पादुकोन और रनबीर आलिया की फिलम ब्रमास्तर के डारेक्टर आयान मुखरजी का नाम भी शामिल है सूत्रों के मुताबिक आलिया ने बॉलिवुड सुपरस्टार सारुक खान को भी अपनी शादी में इन्वाइट किया है वहीं कपल के करीबी अरजुन कपूर, फैशन डिजाइनर, मनीश मलहोतरा और अनुसका रंजन भी इस शादी में शामिल होंगे